हेलो नमस्कार, ये आपके अर्धवार्षिक परीक्षा सत्र 2017-18 का मैथमेटिक्स का पेपर है कक्षा 10 के, और टोटल आपके 70 नंबर का पेपर है, तो सभी इसको सोल्व करें। पार्ट ए है, पार्ट ए है उसमें आपके टोटल 10 क्वेश्चन है और सभी एक एक नंबर के क्वेश्चन हैं। जो फर्स्ट आपके वैदिक मैथमेटिक्स का है और ये आपके मैथ्स पे ज्ञात करना है, इसका जो रियल नंबर है वास्तविक संख्या है उसका है एक क्वेश्चन। और तीसरा आपके त्रिकोणमिति का है, उसमें मान ज्ञात करना है। और चौथा आपके त्रिकोणमिति का है और पांचवा आपके समरूपता वाले चैप्टर से है, 11 के चैप्टर से, तो का पेपर है वो काफ़ी अच्छा है। और छः का जो क्वेश्चन है वो आपके वर्त वाले चैप्टर से है और सात का आपके बहुपद वाले चैप्टर से है और आठ का आपके प्रायिकता से है और नौ का क्वेश्चन इसमें वर्त का क्षेत्रफल ज्ञात करना है और व्यास दे रखा है, तो सबसे पहले हमें त्रिज्या निकालनी पड़ेगी जो कि सात हो जाएगी। और दस का क्वेश्चन है, ये भी आपके वैदिक मैथमेटिक्स का है, इसमें सूत्र निखिलम द्वारा पंद्रह का घनफल ज्ञात करना है। ग्यारह का जो क्वेश्चन है वो आपके सिद्ध कीजिए सात रूट फाइव एक अपरिमेय संख्या है, तो रेशनल नंबर है वो प्रूव करना है आपको, इरेशनल नंबर प्रूव करना है। और उसके बाद में बारह का जो है वो आपके छः के चैप्टर से है त्रिकोणमिति से, और तेरह का आपके वैदिक मैथमेटिक्स से इसका वर्गमूल ज्ञात करना है। जो चौदह का प्रश्न है आपके रोड सेफ्टी का है और पंद्रह का क्वेश्चन भी आपके रोड सेफ्टी का है। उसके बाद में है सत्रह का क्वेश्चन, सोलह का क्वेश्चन, तो ये आपके बहुपद वाले पार्ट से है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको भी आप सोल्व करें। सत्रह का क्वेश्चन आपके त्रिकोणमिति से है, जो सिद्ध करना है आपको one plus cos upon one minus cos और रूट है उसके, उसको जो आंसर दे रखा है वो cosec theta plus cot theta, तो ये आपको प्रूव करना है। और अठारह का आपके समांतर श्रेणी से अरिथमेटिक प्रोग्रेशन से, उन्नीस का ट्रिग्नोमेट्री से आपका, और जो डिस्टेंस हाइट वाले चैप्टर से हैं, बीस का आपके समरूपता वाले चैप्टर से हैं, सॉरी लोकस वाले चैप्टर से है बिंदु पथ, दस का चैप्टर है। इक्कीस का है वो आपका चतुर्भुज के चारों कोण ज्ञात करने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी आपके। बाईस वाला जो स्पर्श रेखा है उसकी लंबाइयाँ बराबर होती हैं, बाह्य बिंदु से सिद्ध करना है। और तेईस का प्रश्न है आपके रचना वाले कंस्ट्रक्शन वाले चैप्टर से हैं। और चौबीस का है आपके त्रिज्याखंड का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। पच्चीस का आपके प्रायिकता से है। और इसी प्रकार छब्बीस का एक ग्राफ बनाना है। सत्ताईस का जो क्वेश्चन है वो आपके निर्देशांक ज्यामिति से है और उसके अथवा में जो दे रखा है उसको भी आप सोल्व करें, काफ़ी अच्छा प्रश्न है ये भी बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है। और अट्ठाईस का क्वेश्चन है वो आपके घन घनाभ वाले चैप्टर से है, तो इसको भी सोल्व करें। उनतीस का आपके मीन मोड और मीडियन वाले चैप्टर से है, तो इसमें एक बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है और सिक्स मार्क्स का पूछा जाता है, तो इसको भी आप सोल्व करें। तीस का जो क्वेश्चन है वो आपके सिमिलरिटी यानी समरूपता वाले चैप्टर से है और इसके अथवा में जो दे रखा है उसको भी आप सोल्व करें। धन्यवाद।